हलो दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल में आप लोगा स्वागत है आए आज हम जूमर अन्बॉक्सिंग एंड इस्टॉलेशन करना सिखाते हैं कैसे जूमर लगाते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और सेयर जरूर करें चलिए हम उपेन कर लेते हैं जूमर के बॉक्स को अब देख सकते हैं यह जो है हमने पांच लीडी वर्ब लेखें है यह दिये टिन कलर मेंखो का आप देख सकते हैं यह चाहराट का है कि आपको दिखाने का को इस करें दोस्तों अब दीख सकते हैं जड़े अच्छा वाटका है कि क्योंकि यह मल्टी कलर है यह तीन कलर में है कि यह इसका प्लेट और चैन है उपर के लिए यह लटकाने के लिए और आपको दिखते हैं इसमें सारा इसका डाइमेंड शेप में जो काच है वो है कि इसमें सारा कितना भी काच लगेगा वो डाइमेंड शेप में वो काच सारा इसमें आप देख सकते हैं तो यह डाइमेंड शेप में काच है इसका कि और हम जूमर को भी निकाल लेते हैं बाहर इसको पॉलिथीन को अटाएंगे और आप देख सकते हैं यह बहुत ही खबसूरत कलर में है यह गोल्डेन अंड ब्लैक है यह और यह इसका नीचे का फ्रेम है और वाकी यह सामान मिला है यह उपर का कटोरी रहेगा इसका और इसमें चैन को और वायर को ठकने के लिए और यह चैन मिला इसको चलिए हम तीनों जो किल मिले है लंबे लंबे उसको लगा लेते हैं आप देख सकते हैं यह तीन किल मिलेगा आपको लंबे लंबे इस पर इसका रिंग वाला जो रहेगा वो रहेगा रिंग इस्टेंड चलिए हम तीनों को फटाफट टाइट कर लेते हैं चलिए हमारे एक और बाकी हैं उसको भी लगा लेते हैं फटाट से चलिए तीनों हमारा लग चुका है अब हम इसका रिंग उपर का लगाएंगे दस्तों आप एक चीद ध्यान देजिए इसमें जो बड़े वाले होल हैं उसी में यह स्कुरूप बैठेंगे आपको ध्यान देना है लगाते समय यह तो स्कुरूप ही नहीं जाएगा तो बड़े वाले होल यह है तो इसमें डालके हम सीधा कस लेंगे इसको चलिए हमारा यह भी हो गया है तो हम इसको फटा-फट टाइट कर लेंगे साथे स्कुरूप को चलिए यह भी हमारा हो चुपा है तो अब हम पीछे करके भी इसका जो स्कुरूप है इसको भी टाइट कर लेंगे अच्छी तरह से कि अभी हमने हाथ से वैसे ही फसा दिया था तो हम इसको तीने को अच्छी तरह से टाइट कर लेंगे चलिए यह हमारा कंप्लीट हो गया है अब हम इसका चैन के उपर जो इसका कपड़ी का कबर हो हम डाल लेंगे इसमें कि चलिए इसको भी उन्हें फटाक से डाल लेते हैं फिर इसको इसी में डालके और इसको यह से याप उपेन करेंगे वह जाके उसमें टाइट हो जाएगा दोस्तों यह अच्छी तरह से टाइट हो चुका है तो हम इसका वयर भी कपड़ी के अंदर से इसका वयर भी लेंगे भी चलिए यह हमारा हो गया और हम वयर का भी खोल के हम इसी कपड़े के मदद के अंदर से यह उपर की तरफ लेके जाएंगे यह भी हो गया है अब हम इसमें बल्ब लगा रहे हैंगे यह लेडी बल पांच बल बैस में आपको कुछ करना नहीं है दोस्तों सीधा लगा कि उसमें आपको टाइट कर देना है अच्छी तरह से टाइट करना है जब फुली टाइट हो जाएगा वो रुक जाएगा चलिए यह टाइट हो चुका है तो फिर हम दूसरा लगाएंगे अब चलिए दूसरा भी लगाते हैं दूसरा भी हो गया हमारा चलिए चारो हमारा लग चुका है अब एक हमारा सामने की तरफ नीचे की तरफ एक रहेगा तो वो भी लगा लेते हैं टोटल इसमें पांच लीडी बलब है चलिए हमारा यह बलब लगके कंप्लीट हो चुका है तो अब हम यह काच का लगाएंगे जो डाइमंड सेप में काच देख रहे हैं इसको लगाने इसको कैसे लगाने दोस्तों अभी आपको दिखाते हैं यह इसमें आप देख रहे है इसके साथ में यह चोटे-चोटे कील है इसमें ध्यान देना जो आपको डिजाइन दिख रहा है वह बाहर की तरफ रहेगा कि आपको ऐसे डालना इसमें और पीछे साइड से उपर की तरफ मोड़ना आपको उपर की तरफ मोड़के जो इसमें डिजयाइन है यह बाहर की तरफ रहेगा आपको ऐसे मोड़ देना है बस इसी तरीके से सारे काच लगेंगे ऐसे भी करके आप लगा सकते हैं आराम से उठागे उपर और इसी तरीके से मोड़के इसका डिजाइन जो रहेगा दोस्तों ये एकदम सामने ही रहेगा चलिए इतना हमने सारे बना लिए फटा फट लगा के फिर आपको दिखाते हैं चलिए दूस्तों हमने सारा लगा लिए आप देख सकते हैं ये कितना अच्छा दिख रहा है अब जो कि सारे काच हमारा ये लगने के लिए कंप्लीट हो चुका है तो उपर का प्लेट हम लगा के आपको दिखाते हैं है अब धियान देजी यह प्लेट इसमें रहे गयाए फिर शो पर यह रहेगा स्क्रूप से फिर आप देख सकते इसमें जो एक प्लेट मिला है यह प्लेट करके लगा के फिर तो हम connection भी करके आपको दिखाते हैं, तो हमने लागा लिया है, पूरा हमारा connection हो गया, फिर इसको चालू करके देखते हैं, दिखने में कैसा लगता है, चलिए दोस्तों हम इसको on करते हैं, आप देख सकते हैं, ये दिन का scene है, ये थोड़ा टलग अलग color में है, आप देख सक आपल आपल एको हम में ही माज़ ये सकते हैं, ये ऑल अलम हैं, ये वी अे चाभ सकते हैं, येर ये वे बन्हें ही आपली हैं, भी में मूँ़ाव सकते हैं, पह्ट Państ Palemir